नमस्कार साथियों, और स्वागत है फिर दोबारा से आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। जैसे कि आप अभी देख सकते हैं कि मेरा घर का जो है काम वो चल रहा है अभी, जिसके कारण कि मैं काफ़ी बिज़ी हूँ और वीडियोस नहीं डाल पा रहा हूँ। अभी लगभग एक महीने का टाइम मेरे को और लगेगा, जैसे कि आप अभी देख सकते हैं कि नीचे अभी फ्लोरिंग का काम हो रहा है मार्बल इसमें बिछाए जा रहे हैं। और साथ ही अभी जो कि पेंट है, पुट्टी है, वो होना बाकी है। इसके अलावा जो काम की बात है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जब भी कभी मैं अपनी घर की छत पर मुर्गी पालन के लिए स्पेस मैं तैयार करूँगा या उनके लिए जो घर है वो बनाऊँगा तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। <coughs> ये फ़िलहाल ऐसे सीढ़ी के ऊपर जगह है कुछ खाली जो सामान वगैरह रखने के लिए। बाकी छत में अगर हम चलते हैं तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं अभी काम जो है वो चल रहा है। प्लस्तर हो चुका है, लेकिन अभी बाहर से बाकी है। और जैसे कि आप ये जगह देख सकते हैं, ये जो जगह है नौ बाय नौ का एक कमरा कल ही इसको मैंने तैयार करवाया है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि जाल जो है इसमें दोनों तरफ जाल है। एक तरफ से पूरी दीवार है जो कि मेरी सीढ़ी का जो कमरा बना है मोमटी, उसका बैक साइड है। बाकी पीछे जहाँ पाइप देख रहे हैं वो क्योंकि उसके पीछे दूसरे का प्लॉट है, इस करके वो एरिया पूरा कवर करा। बाकी इधर से एक दरवाज़ा दिया है मैंने और साथ ही एक खिड़की, और दूसरे साइड से भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इधर से भी आप देख सकते हैं कि अच्छी खासी बड़ी खिड़की है। तो ऐसा एकदम खुला डुल्ला हवादार मैंने बनाया ताकि गैस इसमें बिल्कुल भी ना बने। और साथ ही आप देख सकते हैं जैसे कि पीछे जो बीच में एक पाइप आ रही वो चिमनी की पाइप है, नीचे जो किचन है इसके ठीक नीचे, तो उसके ऊपर मैंने बनाया है। इसकी जो पाइप आ रही है इसको फ़िलहाल अभी हम बाहर निकालेंगे। जो ये कोना आप देख रहे हैं खिड़की के ऊपर है, यहाँ से एल्बो दे करके मैं ये गैस पाइप को बाहर निकालूंगा। बाकी वो स्पेयर पार्ट <coughs> एक स्पेयर पाइप है हमारा कोने में आप जो देख रहे हैं, वो किचन का जो वेस्ट वाटर है, ताकि कल के दिन अगर हम ऊपर भी बनाते हैं तो यहाँ से जो किचन का वेस्ट वाटर है या जो भी वेस्टेज रहेगी वो यहाँ से बह करके नीचे सीधे नीचे किचन के चैम्बर में जाएगी। तो इस करके वो एक्स्ट्रा पाइप हमने दे रखा है। तो फ़िलहाल अभी ये है कि कल ये कमरा तैयार करा गया है। आ, तो मैंने सोचा कि आपको बीच में कुछ ना कुछ अपडेट्स ज़रूर देता रहूँ, क्योंकि काफ़ी टाइम से वीडियो भी नहीं आई है कोई। तो फ़िलहाल के लिए ये सेटअप अभी तैयार हुआ है और अभी इसको सूखने में, क्योंकि मौसम आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा ठंडा है अभी भी। फ़िलहाल जो टेम्परेचर है यहाँ पर वो ग्यारह डिग्री सेल्सियस अभी यहाँ पर है। आ, कल भी पूरे दिन धूप नहीं रही, हालांकि ये काम कल के दिन हमने निपटाया है मिस्त्री ने जैसे तैसे। आ, तो इसको भी सूखने में हम कोशिश ये कर रहे हैं कि कम से कम दो तीन दिन हम इसको भी ऐसे ही छोड़ें ताकि ये ढंग से सेट हो जाए, और उसके बाद हम इसमें दो पाइप की सपोर्ट दे करके इसके ऊपर हम जो सीमेंट की चादर आप ही देख रहे हैं ये मैं इसमें डालूँगा। बाकी उसके बाद जब हम मुर्गियाँ रखेंगे इसमें तो खिड़कियों में फ़िलहाल के लिए पन्नी ट्रांसपेरेंट ताकि रोशनी भी अंदर आती रहे, या फिर रात में बोरी या कोई कंबल बड़े वो दोनों तरफ से हमें ढकने पड़ेंगे ताकि अंदर गर्माहट रहे। बाकी अगर नीचे की बात मैं करूं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस साइड में कम से कम दो फीट के ऊपर जाली है और इधर भी <coughs> लगभग एक फीट के थोड़ा कम है, दरवाज़ा उससे ऊपर है। बाकी इधर भी आप देख सकते हैं लगभग डेढ़ दो फीट के ऊपर हमारी जाली आ रखी है। इसलिए कराया है ताकि जैसे मुर्गियाँ जब नीचे बैठे रहे तो डायरेक्ट हवा उनको ना लगे, क्योंकि खिड़की अगर हम बिल्कुल नीचे से लेते तो जैसे हवा चलती तो उनको सीधे हवा लगती, जिससे ज़्यादा दिक्कत पैदा होती है। इसलिए हमने इसको कुछ इस तरह से करा कि डायरेक्ट हवा ना लगे। जैसे मुर्गियाँ अगर नीचे बैठी रहती है तो हवा जो है वो दीवार में जब लगेगी तो वहीं हवा रुक जाएगी। बाकी ये ज़रूर है कि दरवाजे के नीचे भी जगह है, इसको हम ऊंचा करवाएंगे क्योंकि जैसे आप देख सकते हैं काफ़ी जगह है, इसमें बिल्ली आराम से घुस सकती है। <coughs> तो इसको भी हम अभी ऊंचा करवाएंगे ताकि ये पूरा पूरी अच्छी तरीके से बंद रहे, ताकि बिल्ली ना घुसे। बाकी ऊपर से आप देख सकते हैं बारीक है तो <coughs> वहाँ से कोई बिल्ली वगैरह का कोई घुसने का कोई डर नहीं है। बाकी चादर भी जब हम डालेंगे तो उसमें सीमेंट को हम अच्छी तरह से बिठाएंगे ईंटों के ऊपर ताकि गैप बिल्कुल भी ना रहे। तो फ़िलहाल के लिए यही अपडेट्स है, और साथ ही आप मेरे चैनल को और भी ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और आप सभी का फिर दोबारा से बहुत बहुत धन्यवाद।